जैसे ही धर्म नगरी रतनपूर मा प्रवेश करे जा थे ता प्रवेश द्वार मही इस्थीत काल भैराव नाथ जी के एक अती प्राचीन मंदीर सिध्ध तंत्र पीट के रुप मा द्विख्या थे सीध्ध तंत्र पीट भैराव नाज जी मंदिर विलासपूर अतनपूर मुख्य मार्गमा नगर के दाहिना तरप इस्थी थे जिया भगवान स्रीकाल भैराव के लगभग 12 फीट उंचा विसाल प्रतिमा रोद्र भाव ले परिपूर्ण है जिकर 20 भूजा मन मा विभिन आयूध है ऐसे माने जाते के देश मा अत्का अधी कुचाई के प्रतिमा और कहूं नहीं है और ये प्रतिमा हाँ बहुविद अलगन कराण ले सुसजी थे 16 नमंबर मार्ग सीर्ष क्रिष्ण अष्टमी तीथी के चतुर्योगी नगरी रतनपुर मा स्रीकाल भायराव जन्माष्टमी महुच्चाव ये तंत्र पीठ मंदिर मा भव्यता और पूजा अनुष्ठान हवन के संग आरम होई जिमा नौ दिन तक चलैया ये धार्मिक अनुष्ठान मा कई धार्मिक कारेक्रम आयजीत करे जाही और ये भैराव जन्माष्टमी महुच्चा मा हजारो भक्त गड़मन सामिल होके अपन अभिष्ट के कामना करही ये अवसर मा मंदिर परिसरल पूल के सुन्दर जालर अव सामोहिक उस्पांजली अर्पी गरत हुए विश्व कल्यान के कामना करे गई भैराव नाथ जी के ये दिव्य स्वरूप बच्छर भरमा सिर्फ एक बार जन्माष्टमी के अवसर मही देखे पर मिल थे अव ये दिव्य स्वरूप ला मिहारे के खातीर दुरिया दुरिया लेश रधालू मन इहां पहुँष थे जमा भक्तमन के इसे मान्यता है के भैराव बाबा के दर्शन पूजन ले हर प्रकार के भय संताप दूर हो जाते सांथी जागरित तंत्र पीठ होई ले भक्तमनला एक नव जीवनी सकती प्रदान हो थे अव वैसाय उद्योग घंधा और जीविका के साधन मा हर प्रकार ले उत्तरोत्तर वृद्धी और प्रगती होई लग थे उखर क्रिपा ले जादू टोना तंत्र मंत्र भूत प्रेद बाधा आधी के घलोग भी निवारण हो जाते भैरव बाबा के स्वरूप के संबध मा इसे माने जाते के वो हा स्याम वड ले है चार भूजा ले सुसो भी थे और गला मन्नर मुन के मालाप ही नहे हात मखप पर खडग और द्रिसूल धारण करे है जेखर अत्यन तही रोद्र रूप दिखाई पड़ से मंदी रतनपूर में प्रक्षात है, जिसमें प्रत्यक वर्ष्ड भगवान भाहरोग जी की जैनती महस्तों मनाये जाते हैं, इस वर्ष्ड भी नौरोज की भव आयोजन किये जा रहे हैं, जिसमें आज गूति दिवस हैं, इस बार रुद्र महायाग्यकर ही अयोजन किये ज जिसमें पंदरस ले करके तेईस नॉम्बर तक के या कायखरम प्रति दिन चलते रहेंगे और आउती जो है प्राता दस बज़े सले करके साम साथ बज़े तक के आउती भी चलते रहेंगे जिसमें भागवान भागवान जी की समस्त प्रकार की समाग्री उसमें चड़ाये गए है और विशेश रोप से आज पंदरह जार की आसपास रुद्राक्ष की माला भी भागवान को धान कराए गए है आज रात्री में मंदीर पुरी खुली रहेंगे क्योंकि आज भागवान जी की जैनती है इसलिए मंदीर को आज पट का बंद नहीं किया जाएंगे इस बीच में अगर जो भी दर्सनार्थी आना चाहते है वो आकर के मंदीर की दर्सन कर सकते है चुकि ये मंदीर ला नगर के प्रवेश द्वार के प्रथम मंदीर माने जा थे और ऐसे मानने ता चले आवा थे के जेन भी किसान साख सबजी ले के मंदीर ले गुजर के रतनपूर आथे तव उकर पहला फल भैरा बाबा मंदीर मा जरूर अर्पित कर थे नहींता ऐसे विश्वासे के उकर सबजी हा पीला पड़ जा थे जेका कल्यूक के एक आश्यार जमाने जा थे रतनपूर ले डिजिटल रिपोर्टर गुरुतेव सोनी के रिपोर्ट